मेश राशी, स्वास्थ के मामले में थोड़ी समस्या हो सकती है, दिक्कतें आ सकती है, बेवज़ की चिंता हो सकती है और धन का खर्च इतना जादा बढ़ सकता है कि धन खर्च से भी समस्या हो सकती है किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड का दान कर दें तो दिन के मुश्किलें आपकी हल हो जाएंगी शुभरंग होगा क्रीम और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ प्रतिशत यानि मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा व्रिशवराशी काम के नए आउसर मिलेंगे आर्थिक लाब के योग आपके लिए बन रहे हैं थोड़ी सी व्यस्तता भी आपकी बढ़ी रहेगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा नारंगी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है मिथुन राशी आर्थिक स्थिती आपकी अच्छी रहेगी करियर में आपको सफलता मिलेगी किसी पारिवारिक कारिय में इस समय व्यस्त रहेंगे हनुमान चालिसा का अगर एक बार पाठ कर लें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुभरंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है असी प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है करकराशी थोड़ा सा प्रयास करेंगे एफर्ट करेंगे आपके रुके हुए काम निश्चित रूप से इस समय पूरे होंगे चिन्ताओं से आपको राहत मिलेगी स्वास्थ आपका अच्छा बना रहेगा खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुभरंग होगा नीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है सिंगराशी करियर में लापरवाही मत करियेगा चोट चपेट से बचाव करें महत्वपूल्ड काम फिलहाल कुछ दिनों के लिए टाल दीजियेगा किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड का दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा आसमानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ प्रतिशत मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा कन्याराशी धन लाब के योग बन रहे हैं पारिवारिक समस्या आपकी हल होगी लाबकारी यात्रा के योग भी दिख रहे हैं हनुमान चालिसा का अगर एक बार पाठ कर लें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है तुलाराशी थोड़ा सा प्रयास करेंगे इस समय आपको करियर में सफलता मिलेगी धन लाब के योग बन रहे हैं आपके जिम्मेदारियां इस समय आपकी बढ़ी रहेंगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 65 प्रतिशत जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको लाब होगा व्रिश्यक राशी सिक्षा प्रतियोगिता के मामले में सफलता मिलेगी संपत्ति का लाब भी आपको हो सकता है मानसिक चिन्ता आपकी समाप्त होगी खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा गुलाबी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है धनुराशी स्वास्त का ध्यान बनाए रखें परिवार में विवादों से बचाव करें किसी मित्र की सहायता से आपको लाब होगा किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुल का दान कर दें तो दिन की मुश्किलें आपकी निश्चित रूप से हल होगी शुबरंग होगा हरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ प्रतिशत मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा मकर राशी स्वास्त के मामले में आपके सुधार होने की संभावना इस समय बन रही है करियर की बाधाएं आपकी दूर होंगी समाचार इस समय आपको प्राप्त होगा खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है कुम्बराशी रुके हुए काम आपके पूरे होंगे धन लाब के योग बन रहे हैं पद प्रतिश्था का आपको लाब होगा किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है असी प्रतिशक बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है मीन राशी सिक्षा प्रतियोगिता के मामले में सफलता मिलेगी करियर में आकस्मिक लाब के योग बन रहे हैं रुके हुए तमाम काम आपके पूरे होंगे हनुमान चालीसा का अगर एक बार पाठ कर लें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा धानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 90 प्रतिशत सबसे जादा भाग्य आपके साथ बना हुआ है